This is Maya Durwal, your SST teacher from Sardar Patel Public School. Today we will study our chapter first and the name of chapter is Understanding Diversity. अगर हम इसका मिनिंग देखें, डाइवर्सिटी का, तो डाइवर्सिटी का मतलब होता है, विविदिता, अलग अलग जो चीजें होती है, उन्हें आपके बोलते हैं, डाइवर्सिटी. तो Understanding Diversity का मतलब है, विविदिता की समझ. आज आपको बताएंगे कि डाइवर्सिटी क्या होती है, और किस-किस प्रकार की डाइवर्सिटी पाई जाती है. तो देखो, पहले आपके definition लिखर कि, diversity is the presence of variety in society or the state of being valid from one another. कि diversity क्या होती है, presence of variety in the society. कि हमारा जो समाज है, उसमें जो अलग-अलग प्रकार की variety पाई जाती है. एक दोसरी चीजों से जो difference पाई जाता है, जो अलग पाई जाते हैं कुछ चीज़ें, उसे ही आपके क्या बोलते हैं, diversity. डाइवरसिटी आप देखें तो socially भी होती है, culturally भी होती है, physical भी होती है, mentally भी आप देखें मान सकता कि इसमें आती नहीं है, लेकिन होती है. physically आप अगर देखें, जैसे कि मान लोग आपकी classmate देखें या आप ली family में देखें तो आप देखेंगे कुछ लोग लंबे हैं, कुछ लोग छोटे हैं, किसी का color black है, किसी का white है, eyes का color अलग होता है, hairs अलग होते हैं, तो यह क्या होती है, उनकी physical जो structure है, उसमें diversity होती है. आप देखो diversity आपके यहाँ पे तीन टाइप के दे रखेंगे, पहले आपके है physical difference, physical का मतलब होता है सारी डिक फरक, सारी डिक कैसे कि कोई वेक्ति है, उसकी body की बनावट कैसी है, structure कैसी है, उसे ही आपके बोलते हैं, physical difference, इसमें देखो tall, कुछ लोग हैं, क्या होते हैं, ल आपके बाइज का कलर भी आप देखते होंगे, अलग-अलग होता है, किसी की black कलर की आईज होती है, किसी की blue होती है, किसी की brown होती है, किसी की gray कलर की होती है, तो यह क्या होती है आपके physical diversity, मतलब physical appearance में जो फरक पाया जाता है एक दूसरे से, उसे आपके बोलते हैं, physical diversity, next आपके term आती है, personal qualities की personal quality व्यक्ति का व्यभार कैसा है, उसमें कौन-कौन सी qualities है, देखो क्या होती है, some like outdoor life, कुछ लोग ऐसे होते हैं, जिने बाहर रहना पसंद होता है, गर से बाहर की जो life है, उने पसंद होती है, कुछ ऐसे होते हैं, जिनको घर पे रहना या अंदर रहन पसंद होता है, कुछ लोग हैं, देखो सबकी hobbies भी अलग-अलग होती है, आपकी भी अलग होती होगे न, किसी को कोई game पसंद है, किसी को music सुनना पसंद है, किसी को dance, तो यह होती है, इसके लाग कुछ लोग हैं, वो शाही होते हैं, शर्मीले होते हैं, कुछ लोग हो बहुत ही वास्ट कंट्री है, इसमें अलग-अलग community के, अलग state की लोग रहते हैं एक साथ, तो cultural diversities भी बहुत जादा पाई जाती है, cultural diversity में आप देखें तो इनका religion अलग होता है, language भी अलग-अलग होती है, उनके dressing sense में वो भी अलग होते हैं, उनके festivals अलग होते हैं, सारी ची समझ में आया होगा, कि diversity उस चीज को कहते हैं, कि एक चीज और दूसरी चीज के बीच में जो विविद्धा पाई जाती है, जो फरक पाई जाता है, उसी फरक को आपकी क्या करते हैं, diversity है, diversity आपके यहाँ पे तीन टाइप की बता रिखी, पहली आपके है physical difference है, कि वेक्ति क इसको बाहर रेना पसंद है, किसी को घर पे रहना कोई जादा बोलता है, कोई कम बोलता है, कोई शाही होता है, किसी का कैसा nature होता है, कुछ होबी अलग होती है, वो आपके आती है, personal quality में, and last आपके आते, cultural diversity, मतलब अलग-अलग धारम, उनके अलग-अलग तोहार होते हैं, उनका dressing sense अलग होता है, language अलग होता है, यह सारे आपके आते है, cultural difference में, तो यहां तक आप अच्छे से revise करिएगा, next part upon next video पढ़ेंगे, thank you.